उसके बाद हम आपना नेक्स्ट टॉपिंग देखते हैं Magnetic Flux and Magnetic Flux Density तो इसके अंदर जिस जिस तरह से question बन सकते हैं वो मैंने यहाँ पे लिख दिये तो first question हो सकता है कि explain यह define Magnetic Flux सिरफ एक पूच सकते हैं या फिर सिरफ flux density पूच सकते हैं या फिर both आजगा कि explain Magnetic Flux and Flux Density या फिर define Magnetic Flux Define Flux Density इस तरह से question बन सकते हैं उसके बाद इन में से numerical question आते हैं ठीक है आपको कोई problem solve करने के लिए दे देंगे उसके लावा conditions आती हैं यानि according to angle कि अगर ये angle है तो Magnetic Flux कितना होगा angle change करके आपको conditions दे सकते हैं वो भी एक तरह से numerically कह लें या इस तरह से पूच लेंगे कि जो MCQ में आ सकता है कि maximum जो Flux Density है वो किस angle पर होगी minimum किस पर होगी इस तरह से उसके बाद question आ सकते है define Weber या फिर Tesla ये इनके units है Weber unit है Magnetic Flux का और Tesla है Flux Density का तो इंसे डिलेटिट भी question आ सकते हैं अब हम इस topic को देखते हैं इस सारे questions इस topic के अंदर हम cover कर देंगे तो हम पहले Magnetic Flux को देखते हैं ये देखें ये है Magnetic Flux B अगर Magnetic Flux है simple जैसे हमने Magnetic field पढ़ी थी तो उसकी Magnetic Field of Lines थी तो जब Magnetic Flux है तो उसकी Magnetic Flux Lines होगी Magnetic Flux of Lines एक unit area से पास हो रही है तो इनको हम कहते हैं Magnetic Flux किसी और unit area नहीं किसी vector area से पास हो रही है तो मैंने आ लिग दिया Magnetic Field of Lines passing through a vector area Magnetic Flux को हम show करते है B B.A B is Magnetic Flux या हाँ और जो A है वो उसका area है तो B.A कॉस्ट ही थी था क्योंकि जो Lines है ये ये vector area से कोई ना कोई angle बनाएंगी ठीक है तो Magnetic Field and Vector area अगर गूसरे के parallel है जैसे ये area है A और ये field है सही दोनों की direction इसी तरफ है ये दोनों एक दूसरे के parallel है तो जब दोनों एक दूसरे के parallel है तो होगा angle 0 और cos 0 is 1 so magnetic flux will be maximum ये conditions की मैं बात करी थे कि आ सकती है उसके बाद अगर हम ये देखें कि ये जो area है इस तरह है सही है तो इसका area के जो है normally area मतलब जो इसकी standing side होती है न वो लेते होता है ठीक है इस तरह से जब ये area इस तरह है तो इसका area of course ये ऊपर को चला गया उसकी एक तरह से direction कहला है और जो magnetic flux है वो यू जा रहा है तो ये perpendicular हो गए एक दूसरे के ये यू और ये यू 90 का angle बन गया ठीक है जब perpendicular हो गए तो cos 90 हो गया cos 90 is zero तो magnetic flux will be minimum और अगर कोई surface है चुके uniform नहीं है देखें यहां से इसकी width ज़्यादा है यहां से कम है और यह थोड़ा सा curve में है तो हम उसके लिए हम क्या करते है अब यहां तो हर जगा पे अलग-अलग flux होगा तो हम क्या करते है इस तरह का जो surface होता है उसको patches में divide करके हर patch का flux निकालते है जो हमें लगता है कि इतना एक part है ये uniform है इतना uniform है उसको हम accordingly patches में करके फिर एक-एक का flux निकालते है और फिर उनको add कर देते है तो मैंने यह लगता है if surface is not uniform dissolve that surface into small patches and P-A-T spelling mistake है small patches and then find flux add all the fluxes तो उस surface का flux हमें मिल जाएगा उसी बाद हम unit की बात करते हैं तो अगर हम formula देखे है जो के है B-A सही है magnetic flux and A area तो जो magnetic flux है उसका अगर हम unit निकालें तो वो होता है newton per meter area ठीक है और दूसरा है हमारे पास area area का unit क्या होता है meter square तो वो हमने यह लिग दिया newton per meter area and meter square अब यह meter square इस meter से cancel होगा तो क्या हो जाएगा newton meter per area और यह जो newton meter per area है यह equal होता है weber के तो हम लिखते हैं कि magnetic flux का unit है weber अब question आता है what is one weber one weber is one newton meter per area तो यह मैंने आपको main relation बता दिया अब इसका answer बनाना आपका काम है ठीक है और वही हर student की अपनी speciality होती है कि वो जो आपके पास एक idea है उसको किस तरह से लिखते हैं ठीक है यह हो गया अब हम देख लेते हैं इसी topic का next part चलेंब हम flux density देख लेते हैं flux density is magnetic field यहाँ flux नहीं आएगा magnetic field passing through a unit area is flux density जब magnetic field pass हो रही थी vector area से तो हमने उसे कहा magnetic flux और जब वही magnetic field pass हो रही है किसी unit area से unit area से तो हम उसे कह रहे हैं flux density इसको हम और stress डिफाइन कर सकते हैं कि magnetic flux per unit area ठीक है तो also called magnetic induction and magnetic field of strength magnetic field strength है magnetic field of strength तो जो flux density है उसके दो और नाम भी है एक है magnetic induction डूसरा magnetic field strength तो जो हमने magnetic flux का formula देखा था B.A उसी को हम change करेंगे B is equal to magnetic flux by area जो कि हमने यह लिखा magnetic flux per unit area वो हमने लिख थे अब हम इसका unit देखते हैं तो जो इसका unit है magnetic flux का वो है Weber से यह उसके बाद area area का है per meter square यहां मैंने minus डालना भूल गी थी यहां पर minus नहीं हम इसको इस तरह से लिखते हैं Weber per meter square सही है तो हम इसको ऐसे भी लख सकते हैं Weber Weber को हम W भी लिख लेते हैं short करने के लिए वनाई यह इतना बड़ा होगा capital W and small b meter square यह उसका unit है और यह जो Weber per meter square होता है यह equal होता है one tesla के equal होता है tesla के अब जब exam मतलब question आता है कि what is one tesla तो one Weber per meter square is one tesla तो अब इसका answer भी आप लोगोंने accordingly खुद ही थोड़ा सा define करके थोड़ा सा long करके लिखना है तो यह थे दो topics जिसके अंदर हमने एक तो derivation cover कर ली और जो हमारा यह second topic था इसके अंदर दो subtopics थे और इसके अंदर हमने चार short questions cover कर ली अब बाकी remaining हम next video में cover करेंगे